नमस्कार, स्वागत है आप सबका का आपके अपने मसाला कीज़न? अक्सर हम बहुत सारी सबजियों में कसूरी मेथि डालते हैं आखिर कसूरी मेथी और नॉर्मल मेथि में फार्ग क्या है तो आज इस वीडियो के अंदर हम ये देखने वाले हैं कि normally जो हम मेथी लेते हैं उससे हम कसूरी मेथी बना सकते हैं क्या और या फिर कसूरी मेथी अलगी होती है ये सारी चीजे और दूसरी चीज इसे हम जब ड्राइ करते हैं कसूरी मेथी बनाने के लिए तो हमारे पास दो तीन आप्शन रहते हैं जैसे हम इसे चाया में सुखा या हम इसे microwave में बहुत ही जल्दी सुखा कर clear करें लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमारे घर में दूपी नहीं आती है या छाया होती है तो छाया में हम बहुत जल्दी नहीं बना सकते हैं मतलब 2-3 दिन तो लगी जाते हैं एक चीज और microwave बहुत सारे घरों में तो है लेकिन बह कामफुल रेस आ रही है जिससे हमारा जो है nutrition की सारी खराब हो रही है तो ऐसे में हम कुछ ऐसी चीजें करें जिससे यह बन भी बहुत जल्दी जाए और इससे ना हवा लगे ना मिटी की धूल लगे और बहुत ही जल्दी यह मेथी हमारी त्यार हो जाए तो इससे हम आप दो तरीके से मैं बताऊंगी इसे वीडियो को आप पूरे एंड तक देखें यह बहुत ही बढ़ियात मेथी बनकर थ्यार होगी तो सबसे पहले हमारे पास जो मेथी आती है इसमें आपको यह पहचान करनी है वैसे आप इस मेथी से भी बना सकते है जो नॉमल आती है लेकि अगर आप ध्यान से बनानाचारियों की कसूरी मेथी वाकई वही कसूरी मेथी चाहिए तो आप पत्ते को देखके लिजे बहुत छोटे छोटे पत्ते और गोल है और जो नॉमल मेथी होती है उसकी आप देखेंगे पत्ते यह देखिए लंबी है यह देखिए बड़ा जा रही हूं कि अगर आपको कभी पहचानना है कि कसूरी मेथि और नॉमल मेथि क्या होती है तो ये आपके सामें है। अब हम इसे कैसे सुखा हैं सबसे पहले ये बात है:「 सबसे पहले हमें इसका बंज खोलना है और इसे हमें पानी में वॉष करना है। यह देखिए, मेथी को हमने बहुत अच्छे से वाश किया है, मार्किट में जो मिलती है, उसका कुछ पता नहीं होता, कई बार आप उसे पानी में जब डालते हो, उसमें खुब सारी मिठी निकलती है, तब बहुत बुरा लगता है कि कैसे हम क्रश करके सारी सबजियों में कस सारी मेथी डाल देते हैं, तो हमें पहले वाश करना है, बहुत अच्छे से वाश किया, अब इसे अच्छे से टॉविल से पोचना है, पोचने के बाद अब इसके हमें ऐसे बीनना है, जैसे हम नॉर्मली मेथी बीनते हैं, तो फिर मैं आपको बताती हूँ किसे हम ड्राइ कैसे करें वो भी सिर्फ 5 मीट में बिना माइक्रोवेव के मेथी को मैंने बहुत अच्छे से चुन लिया है और इसे हम कैसे कोई भी हरी सबजी को कैसे बहुत दिनों तक स्टोर करके फ्रिज में रखें वो खराब नहों जब हमारा मन करें सुबह सुबह ओफिस के लिए बच्छों के लिए टिफिन बनाने हैं तो हम बनाएं तो ऐसे में मैंने एक वीडियो बना रखा है उसकी लिंक में डाल दूँगी आप उसको जरूर देखें तो अब हमने जो तरीका अपनाया है वो मैं बता रही हूँ जैसे हमारे गढ़ में OTG या O-1 होता है तो उसे मैंने ओन कर दिया है ऐसे ट्रे होती है या कोई भी थाली ले सकते हैं वहाँ पर मैंने एक पेपर डाल दिया है इस पेपर में आप इस तरीके से बिछा लेए और इसे हम 5 मिनिट के लिए रख देते हैं बेक करने के लिए इसे 180 या 160 डिग्री 160 भी बहुत है इसे बेक करने के लिए रख देते हैं और इसे बीच में एक बार हम हाथ से थोड़ा दूसरा तरीका इसका ये रहेगा जैसे नॉमल हम रोटी बनाते हैं तवे पर ये बड़ा तवा लिया है कोई भी आप तवे पर रोटी बनाते हो तो लास्ट में जो तवा हम रोटी बना लेते हैं उसके बाद काफी गरम होता है उस ताइम आप एक प्लेट रखतीजी अग पर आप मेथी रखें बहुत सारा बड़ा बंचना रखें थोड़ी थोड़ी करके मेथी रखें तवे पर बहुत अच्छे से प्लेट गरम हो गई है ऐसे में हम तवा जो गैस होता है बन कर देते हैं इसी गरम तवे पर इस प्लेट पर इसे उल्टाते पलटाते हैं ये सब और मेती अटारी काम करेंगे जब आपको बहुत जल्दी है। अगर जल्दी नहीं है तो सबसे बढ़िया तरीका है कि किसी भी पेपर पर आप मेती रखते हैं एक चाईा मे बहूती बढ़िया मेती सीओक के तयार हो जाएगी। पर कभी हमें बहुत जल्दी चाहिए, तो बहुत ही बढ़िया यह option है, और बहुत सारी quantity में आप मेथी store करके रख सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है इसे खाने में, हर तरीके से बना सकते हैं, तवे पर जो हमने थाली में मेथी रखी हुई है, वो काफी अट तक ऐसे soft स तो यह बहुत ही जल्दी त्यार होगे हमें मिल जाएगे, यह से main तरीका आपका वही रहेगा, यह आप छाया में सुखाएं, दूप में बिलकुल ना सुखाएं, दूप में मेथी का कलर खतम हो जाता है, और उसका टेस्ट भी खराब हो जाता है, पीली-पीली मेथी हो जा यह देखिए, माइक्रोवेव से भी बहुत ज़्यादा अच्छी और यह मेथी तयार होई है, यह देखिए, कितनी क्रिस्पी, हम हर सबजी की जो टेस्ट बढ़ाते है ना इस मेथी से, तो यही कारण है, यह मेथी कसूरी मेथी जो है ना हमें घर में तयार होके मिल जाती ह इसी तरीके से पुदीना धन्या सुखा कर रख सकते हैं, अभी हमें थोड़े दिन पहले नंकीन बनाया था, उसमें धन्या पाउडर चाहिए था, पुदीना पाउडर चाहिए था, तो कई खालो रुदीना ओश दूर बस आपको खास बात का ध्यान यहां यह रखना है कि जो हम मेथी को पूरा बंच का बंच अगर गीला करते हैं, तो अगर हम उसके बाद उसके तोड़ते हैं, तो उसे सुखाना बहुत अच्छे से बहुत जरूरी है, भले ही 2 गंटे लग जाए, 3 गंटे लग जाए, उसमें पानी नहीं होना चाहिए, अगर हमने बहुत जल्दी की और पानी वाली मेथी डैरेक्ट हमने सुखाने रखी, तो इसे सूखने में थोड़ा टाइम लगेगा, ड्राय होने में टाइम लगेगा, ऐसे टाइम पर यहां पर कई बार पीले पत्ते या काले पत्ते हो जाते हैं तो यह चीज का आप जरूर ध्यान रखें, एक दूसरा कारण है, आप या तो मेथी को पहले चुन लेजे, चुन के एक गीले नैपकिन से उसे पोच लीजे, बहुत ही बड़िया तरीके से, क्योंकि खास मिट्टी जो होती है, मेथी के डंठल में और जड़ों में होती है, जो रूट पार्ट होता है, तो उसके रूट पार्ट हट जाएंगे, उसके डंठल हट जाएंगे, सिर्फ जो पत्ते बचेंगे, उसे गीले नैपकिन से बड़िया पोच लीजे और इस तरीके से मेथी को तयार कर दीजे, और ये मेथी आपकी सारी सब्जीयों की टेस्ट बढ़ाके बहुत ही मजेदार सा टेस्ट लाएगी. सारे रस्टोरेंट में कसूणी मेθी का एक अलगी अलिए जगा है. बिल्कुल जो मसालों के साथ, बहुत सारे मसालों के साथ उसका टेस्ट बढ़ा देती है. और ये देखिए तवे पर भी ये मेथी बहुत ही अच्छी क्रिस्पी हो जाती है जब कभी हमें जरूरी चाहिए जल्दी चाहिए तो इस तरीके से गरम तवे पर आप रख देंगे न दीरे दीरे होके ये बहुत ही बढ़िया त्यार हो जाएगी और आपको जब भी भी इसके भी ऐसे काफी दिनों तक चला सकते हैं बस बीच बीच में ध्यान जरूर दें अगर कहीं कहीं आपको ऐसा लगे कि मोटी डंडी है और वो गीली रह गई है तो उसे निकाल दें ऐसा ना हो कि सारी मेथी को वो एक डंठल खराब कर देगी आपके मेथी को इन कुछ ची शेयर करें इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें